Hello friends, Skyline UPVC door and window system में आपका स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जो लोगों की सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, किसी को भी अपने घर में जब UPVC लगवाना होता है तो सबसे पहले वो इंक्वायरी डालता है। इंक्वायरी इतने लोगों के पास जाती है कि उसके पास कोटेशन का ढेर लग जाता है। अलग अलग कोटेशन में अलग अलग रेट्स होते हैं। अब वो कस्टमर कन्फ्यूज हो जाता है कि वो आखिर किसे चूज़ करे। तो दोस्तों, मैं Deepak Agarwal आज आपको जो वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ, इससे आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। इससे आपको पता लगेगा कि कौन सी विंडो किस रेट की होनी चाहिए और उस रेट में फैब्रिकेटर आपको क्या प्रोडक्ट दे रहा है। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं फिक्स विंडो से। ये हमारी फिक्स विंडो है। फिक्स विंडो में जब भी हम बड़े साइज़ की विंडो लगाते हैं, सपोज़ सिक्स फुट की या सेवन फुट की, एट फुट की, नाइन फुट की, टेन फुट की तक, तो हम यहाँ पर हमें केसमेंट सीरीज़ का यूज़ करना चाहिए। केसमेंट सीरीज़ में क्या फ़र्क होता है, क्योंकि इसकी जो विड्थ होती है वो 58 एम एम की होती है और ये जो उसकी मोटाई होती है वो यहाँ पे देख सकते हैं 62 एम एम का है। आज अधिकतर फैब्रिकेटर्स रेट्स को लेके बहुत कंफ्यूज करते हैं कस्टमर को। वो चीज़ प्रोडक्ट कुछ देते हैं और रेट कुछ लगाते हैं, कम रेट दे देते हैं लेकिन कस्टमर को पता नहीं चलता। अभी मैंने आपको जो सीरीज़ दिखाई है वो केसमेंट फिक्स सीरीज़ है। ये बड़ी विंडो के लिए लगा सकते हैं। इसका जो प्राइस है वो तकरीबन साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये स्क्वायर फीट आता है। और इसमें जो ग्लास यूज़ किया है वो सिक्स एम एम का टफन ग्लास है। वो आपको डिपेंड करता है कि अगर आपका साइज़ एट फुट का है या टेन फुट का फिक्स है तो आप आठ एम एम का ग्लास लगा सकते हैं। जहाँ भी आपको सिक्स और एट एम एम के बीच में जो प्राइस वेरिएशन है तकरीबन चालीस से बयालीस रुपये स्क्वायर फीट आता है, वो आपको एडिशनल पे करना होगा। अभी मैं आपको फिक्स की दूसरी विंडो दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए, ये फिक्स की दूसरी विंडो है। इसकी मोटाई आप देख सकते हैं, ये थर्टी एट एम एम है, थर्टी एट एम एम। और इसकी जो विड्थ अगर आप साइज़ देखें, ये भी आप देख सकते हैं कि थर्टी एट एम एम का है। तो फैब्रिकेटर आपको रेट कुछ बताएंगे और प्रोडक्ट कुछ देंगे, इससे आपको पता नहीं लगेगा। पता आपको जब लगेगा जब घर में आपके प्रोडक्ट लग जाता है। साथ में जो प्राइस वेरिएशन है वो डिपेंड करता है उसकी मशीनों के ऊपर। अभी मैं आपको एक चीज़ जो दिखाने जा रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बिल्डिंग्स है, इस बिल्डिंग से होल आ रहे हैं। जब भी आप अपने घरों में ये UPVC लगवाएंगे तो जाहिर सी बात है उसके ऊपर स्टिकर्स लगते जाएंगे, स्टिकर लगे होंगे और जब आपके घर में स्टिकर्स आप निकाले जाएंगे तो वो तरह तरह की प्रॉब्लम्स वेल्डिंग को लेके आ सकती हैं। लेकिन जब तक फैब्रिकेटर आपसे पूरी पेमेंट ले चुका होता है और नतीजा आपको फ़ोन उठाना वो बाद में बंद कर देगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्राइस वेरिएशन को क्रिएट करती हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी आने वाली वीडियो में फिक्स विंडो के अलावा casement, three track, two track, सेंटर स्लाइड और सब चीज़ों के बारे में दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, जो फिक्स विंडो मैंने आपको थर्टी एट एम एम का दिखाया, ये अधिकतर फैब्रिकेटर आपको एक सौ अस्सी रुपये, एक सौ अस्सी रुपये स्क्वायर फीट से लेके ढाई सौ रुपये स्क्वायर फीट तक दे सकते हैं। अभी वो क्या करते हैं, सिक्स एम एम का आपको बोल के फाइव एम का ग्लास लगा देंगे और दोनों के बीच में तकरीबन पंद्रह से अठारह रुपये स्क्वायर फीट का वेरिएशन आता है, लेकिन वो आपको पता नहीं चलेगा। अभी मैं आपको जो दूसरी सीरीज़ दिखाने जा रहा हूँ वो है केसमेंट सीरीज़। ये देखिए, ये केसमेंट सीरीज़ है। इसमें आपको केसमेंट विंडो बना सकते हैं, टॉप हैंग बना सकते हैं और केसमेंट डोर बना सकते हैं। अभी यहाँ पे जो केसमेंट का जो मैं आपको जो अभी टॉप हैंग दिखाने जा रहा हूँ, इसकी आप चौड़ाई देखिए साइज़ की, ये सेवेंटी फाइव एम एम है और इसकी जो आपको मोटाई देख रहे हैं ये सिक्सटी टू एम एम है। ये जो मोटाई है ये अलग अलग कंपनी के प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करता है। आप अभी इसके इस ब्रांड के ऊपर मत जाना, लेकिन मैं आपको सिर्फ अभी डायमेंशंस दिखा रहा हूँ कि कौन से विंडो में आपको कौन कौन से डायमेंशंस होने चाहिए, ताकि जो प्राइस आप पे कर रहे हैं उसका आपको पूरा पूरा प्रोडक्ट मिल सके। अधिकतर फैब्रिकेटर क्या करते हैं, यहाँ पर ये 75 के जगह आपको 58 एम एम दे देंगे, 58 एम एम की जगह आपको वो 48 एम एम दे देंगे और जो मोटाई आप देख रहे हैं ये 60 सीरीज़ की जगह आपको वो 52 सीरीज़ दे देंगे। नतीजा क्या होगा, वो प्रोडक्ट में इन दोनों के बीच में तकरीबन 30 से 40 रुपये स्क्वायर फीट का वेरिएशन आता है और कस्टमर्स को वो बेवकूफ़ बना देते हैं। अब इसमें जो ग्लास यूज करते हैं, अभी मैंने जो आपको प्राइस बता रहा हूँ वो प्राइस है आपके सिक्स एम एम टफन ग्लास के ऊपर। इसके जो प्राइस है वो आपको अधिकतर अगर आप ब्रांडेड में नहीं जाएं और नॉर्मल ब्रांड अगर पकड़ें तो वो तकरीबन आपको साढ़े चार सौ से लेके पाँच सौ अस्सी रुपये स्क्वायर फीट तक मिल जाएगा। वो डिपेंड करता है कि आप ग्लास कौन सा यूज़ कर सकते हैं, कौन सा यूज़ कर रहे हैं, या आप hardware कौन यूज़ कौन से यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें hardware को लेके भी प्राइस वेरिएशन आते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप जो हम नॉर्मल देते हैं वो केसमेंट में डायल हैंडल देते हैं। अगर आपको डोर सेट सिलेंडर वाला लगाना है तो उसको जो डिफरेंस है दस से पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट का आता है, वो आपको अलग से पे करना पड़ेगा। अभी इसमें फैब्रिकेटर आपको सिक्स एम का कह के फाइव एम का ग्लास दे सकते हैं, तो वो पंद्रह से अठारह रुपये वहाँ भी बचा सकते हैं। इसके अलावा क्लियर ग्लास के अलावा अगर आपको कोई कलर ग्लास लगाना है, रिफ्लेक्टेड लगाना है या एट एम एम का लगाना है, तो जो उसका जो ग्लास का वेरिएशन है तकरीबन चालीस से पैंतालीस रुपये स्क्वायर फीट का आएगा, वो आपको अलग से पे करना होगा। इसके अलावा अगर आपको डोर बनाना है तो डोर में 84 एम एम से लेके 108 एम एम तक का साइज आता है। वो डिपेंड करता है कि आपकी डोर की हाइट कितनी है और हाइट के अलावा डोर की विड्थ कितनी है, आप उसमें ग्लास कौन सा यूज़ करना चाहते हैं या उसमें hardware कौन सा यूज़ करना चाहते हैं। अगर आपको उसमें डोर सेट सिलेंडर वाला लगाना है तो आपको 102 मिनिमम 102 एम एम साइज़ का डोर यूज़ करना होगा। और अगर आपको सिंपल एल हैंडल बनाना है या आपकी डोर की चौड़ाई कम है, सपोज आपको दो फुट का डोर है या सवा दो फुट का डोर है, तो उसमें आप 84 एम एम का सेस लगा के सिंपल एल हैंडल लगा सकते हैं या उसमें की वाला एल हैंडल यूज़ कर सकते हैं।
तीसरी जो सीरीज मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो है थ्री ट्रैक। <clears throat> ये हमारी थ्री ट्रैक विंडो है। थ्री ट्रैक विंडो की मैं पहले मैं आपको मोटाई दिखा देता हूँ। इसकी मोटाई है एक सौ बारह एम एम। आजकल मार्केट में 82 एम एम से लेकर 90 एम एम तक की थ्री ट्रैक की मोटाई चल रही है। वो जनरली क्या करते हैं, वो थ्री ट्रैक की जगह आपको ढाई ट्रैक देंगे। ढाई ट्रैक में क्या होता है, दोनों बल्ले ग्लास के आपके मोटाई रहेंगे और जो मैस वाला पल्ला होगा वो पतला आएगा और उसमें लॉकिंग नहीं होती है। कस्टमर्स को लगता है उनको थ्री ट्रैक मिल रहा है, पर जनरली फैब्रिकेटर्स उनको 2.5 ट्रैक दे देते हैं और कस्टमर रेट को लेके खुश हो जाता है। अभी मैं आपको दूसरी चीज़ दिखाने जा रहा हूँ, उसका साइज़। ये जो थ्री ट्रैक के जो पल्ले का साइज़ है, आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये हमारा सिक्सटी एट एम एम का साइज़ है, क्योंकि ये विंडो सीरीज़ है, छोटी विंडो है, इसलिए हम यहाँ पर सिक्सटी एट एम एम का मिनिमम यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारी विंडो पाँच फुट, छः फुट या सात फुट तक है तो हम यहाँ पर सेवेंटी नाइन एम एम का मिनिमम साइज़ यूज़ कर सकते हैं, ताकि हमारी विंडो की जो मजबूती है और जो लॉकिंग सिस्टम है वो प्रॉपर काम कर सके। वहीं अगर हमारी विंडो की हाइट आठ फुट या उससे ज़्यादा जा रही है तो हम साइज़ यहाँ पे एट्टी एट एम एम का यूज़ कर सकते हैं, ताकि हमारी विंडो की स्लाइडिंग आसानी से हो सके और वो ग्लास को आसानी से एब्जॉर्ब कर सके, ताकि हमारी स्लाइडिंग मजबूत रहे और आसानी से मूव कर सके। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर सकते हैं हम ग्लास को लेके। मैं पहले बता चुका हूँ, जो हम ग्लास यूज कर रहे हैं वो हम सिक्स एम एम का टफन ग्लास का आपको रेट बता रहा हूँ, और वो डिपेंड करता है कि आपकी विंडो की हाइट कितनी है, उसके अकॉर्डिंग आपका प्राइस वेरिएशन होगा। तो यहाँ पर जो मैं साइज़ आपको दिखाया वो सिक्सटी एट एम एम का है, उसके अलावा सेवेंटी नाइन एम एम का आता है और एट्टी एट एम एम का। जो थ्री ट्रैक का जो मेरा रेट है या जो नॉर्मल मार्केट में जो रेट है वो साढ़े पाँच सौ सौ रुपये से ले साढ़े पाँच सौ रुपये स्क्वायर फीट से लेके साढ़े छः सौ रुपये स्क्वायर फीट तक है। अब उसमें डिपेंड करता है कि आपका hardware, अभी मैंने जो आपको रेट दिया है सिंपल, उसमें touch lock, L handle with specs या प्लेन डी हैंडल का रेट इसमें इंक्लूड है। अगर आपको स्पेशली सिलेंडर वाला डी हैंडल चाहिए तो उसमें दस से पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट का फ़र्क आता है, जो कि आपको पे करना पड़ेगा। अब इसके अलावा अभी हम स्टार्ट करेंगे टू ट्रैक। दोस्तों ये जैसे ये थ्री ट्रैक है, इसमें मैश का पल्ला हटा देंगे तो टू ट्रैक बचेगा। टू ट्रैक में भी सेम हम साइज यूज़ कर सकते हैं जैसे कि थ्री ट्रैक में यूज़ कर सकते हैं। और जो उसकी जो मोटाई होती है, जो मैंने आपको दिखाई एक सौ बारह एम एम, और उसमें आती है आपकी minimum sixty two M M. उसका जो प्राइस है वो सिक्स एम एम टफन ग्लास के साथ में साढ़े चार सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये स्क्वायर फीट तक है। वो डिपेंड करता है कि आपको उसकी थिकनेस क्या है ग्लास की और hardware क्या यूज़ करना चाहते हैं। तो दोस्तों जो प्राइस वेरिएशन है वो डिपेंड करता है कि हमारी विंडो की फिनिशिंग। अधिकतर आज छोटे छोटे फैब्रिकेटर्स बहुत सारे हो गए हैं जो कि मैनुअल मशीन यूज करते हैं और उनकी उन, जिससे उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट कम होती है तो वो रेट सस्ता दे देते हैं, बट अल्टीमेट जो उसका जो नुकसान है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है। उनकी जो वेल्डिंग मशीन होती है वो कभी भी ग्रुप वाली वेल्डिंग नहीं देंगे, उसमें कभी भी गड्ढे आ सकते हैं या उसकी जो अंदर से जो वेल्डिंग होती है वो प्रॉपर नहीं होगी। साथ में जो विंडो की एसेसरीज़ हैं, सपोज़ जो वाटर स्लॉटिंग के लिए होल करते हैं, अधिकतर लोग नहीं करते, वो छोड़ देते हैं, लेकिन पूरी उसकी वाटर स्लॉटिंग की होल होनी चाहिए। साथ ही होल होने के साथ साथ उसकी जो वाटर स्लॉटिंग का कैप है वो ज़रूर होना चाहिए। अभी बात करते हैं स्लाइडिंग पल्ले की। स्लाइडिंग पल्ले जब भी मूव कर सकते हैं करते हैं तो वहाँ पर बम स्टॉपर बम स्टॉपर रोकने के लिए ज़रूर होने चाहिए, तो कई लोग उसको नहीं लगाते हैं और उसका जो फ़र्क है वो कस्टमर के ऊपर अल्टीमेट आता है। वो थोड़े थोड़े रेट कम कर देंगे और एसेसरी नहीं लगाएंगे। उसके ऊपर एंटी लिफ्टर लगे होते हैं वो नहीं लगाएंगे, इंटरलॉक पतली वाली लगा देंगे वो छोड़ देंगे। साथ ही जो हमारी रबड़ की क्वालिटी होती है वो हल्की वाली लगा देंगे। इसकी वजह से तीस से चालीस रुपये स्क्वायर फीट का जो वेरिएशन आता है वो अल्टीमेट कस्टमर को ही वियर करना होता है। और फैब्रिकेटर को लगता है कि वो कस्टमर को सस्ता दे रहा है, और कस्टमर को लगता है कि उन्हें सस्ता मिल रहा है, बट ऐसा नहीं होता है। कोई भी फैब्रिकेटर अपने घर से कभी भी नहीं देगा। इसलिए कस्टमर को ज़रूरी है कि वो अपने घर में जब भी चीज़ लगवाए एक अच्छी क्वालिटी के लगवाए, क्योंकि ये उसके मेहनत के पैसे हैं और ये दस से पंद्रह साल की कम से कम ड्यूरेबिलिटी है जो कि उसे मिलनी ही चाहिए। तो दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं कलर सीरीज का क्या प्राइस होना चाहिए। आज बहुत से लोग सोचते हैं कि वाइट की जगह वो कलर लगवाएं वुडन के ऑप्शन में, तो दोस्तों आज वो भी मैं कन्फ्यूजन दूर करूंगा कि कलर का रेट क्या होना चाहिए। जनरली जो हम वाइट प्रोफाइल का जो रेट पे करते हैं, कलर का रेट तकरीबन उससे डबल जाता है। यानी कि अगर आपको वाइट का rate suppose six hundred पर स्क्वायर फीट मिल रहा है तो उसका रेट आपको एक हज़ार पचास से लेके बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट तक जाता है। वो डिपेंड करता है कि उसकी विंडो की थिकनेस क्या है, गिलास की थिकनेस क्या है, गिलास आप कौन सा यूज़ कर रहे हैं, कच्चा गिलास है, टफन गिलास है, सिक्योरिटी गिलास है या लेमिनेटेड गिलास है या आपका रिफ्लेक्टेड गिलास है, वो डिपेंड करता है उसके ऊपर। तो जो रेट जो मैंने आपको बताया तकरीबन साढ़े दस सौ रुपये, एक हज़ार पचास से लेके बारह सौ रुपये रेट उसका जाता है। अभी कई लोग सोचते हैं कि एल्युमिनियम का कलर सस्ता पड़ेगा, तो दोस्तों एल्युमिनियम में और UPVC में बहुत फ़र्क है। अगले आने वाली वीडियो में मैं आपको डिफरेंस दिखाने वाला हूं कि एल्युमिनियम में और UPVC में क्या फ़र्क होता है और उसके प्राइस को लेके क्या डिफरेंसेस आते हैं, जो आपको समझने में आसानी होगी, चूज़ करने में आसानी होगी कि आप वुडन चूज़ करें, एल्युमिनियम चूज़ करें या UPVC चूज़ करें चूज़ करें। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए कृपया हमारे साथ ज़रूर बने रहिए। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो ठीक है, अगर नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि सभी वीडियो की जानकारी आपको जल्द से जल्द मिल सके। और UPVC से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरी हैं आप मुझे लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, और कोई चीज़ छूट गई है तो आप मुझसे उस चीज़ के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप बनवाना चाहते हैं तो नीचे चल रहे नंबर पर कॉल कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई मेल आईडी पर आप मेल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं।
तो keep watching my video. Thank you.